जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस video में हम क्या समझेंगे, simplification समझेंगे कैसे इन तीन क्वेश्चनों का, अर्थात बोडमास, ऐसे क्वेश्चन जिसमें BODMAS rule अप्लाई होते हैं, वैसे क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, वो हम इस video में देखेंगे। उसके साथ ही बोडमास के कंप्लीट रूल को हम अच्छे से डिटेल से समझेंगे। ठीक, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको एक जानकारी दे दूं कि यदि आप नाइन्थ क्लास या टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं या कि आपके पहचान में कोई नाइन्थ क्लास या टेंथ क्लास का स्टूडेंट है, तो उसे बता दीजिए कि math के लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कहीं और कोचिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आपको Shiv Shanti Classes में फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका कोई चार्ज नहीं लग रहा है, आपको प्लेलिस्ट पे जाना है। शिव शांति क्लास में जब क्लिक करेंगे, जब आपको वीडियो ऐसे देख रहे हैं आप, यहाँ पे आप हमारे नाम पे जब क्लिक करेंगे तो आपको ये इंटरफेस ओपन होगा। तो क्या करना है, आपको प्लेलिस्ट पे जाना है। ऊपर लिखा है होम, वीडियो, प्लेलिस्ट, तो आपको क्या करना है, प्लेलिस्ट पे जाना है। प्लेलिस्ट में जाने के बाद जब इसको ऊपर सरकाएंगे तो आपको क्या होगा, आपको टेंथ क्लास की पूरी chapter wise, chapter one, chapter two, chapter three, तो ये सारे वीडियो आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। उसी प्रकार आपको नाइन्थ क्लास की, तो जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बाकी आगे के वीडियो भी आपको चैप्टर फोर, चैप्टर फाइव आपको दिखाई दे देगा। तो हर एक चैप्टर का इंट्रोडक्शन भी बताया गया है बहुत ही प्रॉपर तरीके से। आपको एग्जाम्पल, हर एक एग्जाम्पल का एक पर्टिकुलर वीडियो है, हर एक एक्सरसाइज का, हर एक क्वेश्चन का एक पर्टिकुलर वीडियो है। आप एक बार विजिट करके जरूर देखिएगा। ठीक, आपको प्लेलिस्ट में जा करके इस सभी चीजों को देखिएगा जरूर। पसंद आएगा तो आप देखिएगा, नहीं आएगा तो मत देखिएगा, ठीक, लेकिन जाके एक बार दो चार वीडियो अवश्य देखिएगा, ठीक है ना। यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कुछ भी करने का आपके पास सिर्फ एक ही पेमेंट करने का ऑप्शन है, सब्सक्राइब करिए। इसका कोई खर्चा नहीं होगा, आपको पैसा नहीं लिया जाएगा, सिर्फ आपको इस बटन पे क्लिक कर देना है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक, आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बेल आइकन का प्रेस आएगा, उसमें आपको ऑल पर क्लिक कर देना है, ठीक है ना। तो आपका ऐसा इंटरफेस हो जाएगा, इसका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। बच्चे लोग सब्सक्राइब इसलिए नहीं करते कि उनको लगता है कि कुछ पैसा ना कट जाए मेरा, एक कहीं पैसा ना लगे, तो नहीं लगता है, कहीं भी नहीं लगता है, कुछ भी नहीं लगता है, बस हमें प्रोत्साहित मिलता है। आप हमारे शिव शांति क्लास में Shiv Shanti Classes के फैमिली मेंबर बन जाते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे दो सौ बत्तीस तेज दिख रहा है ना, तो ऐसे हमारे मेंबर बढ़ते जाते हैं। तो प्लीज इन्हें बढ़ाइए, हमारे Shiv Shanti Classes परिवार में आप भी जुड़िए। आपको बहुत ज्यादा समय बर्बाद कर दिया, तो प्लीज आप हमारी बात जरूर मानेंगे। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं बिना देरी के। तो देखिए सबसे पहले हम समझते हैं बोडमास। सिर्फ ये बोडमास नहीं होता है, ये रियल में होता है, V-BODMAS होता है। ठीक, अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये देख लीजिए। सबसे पहले वी मतलब बार, ठीक, B B O D M A S, B O D M A S, ठीक। तो इस बी का मतलब है ब्रैकेट, ओ का मतलब है ऑफ, या कि हिंदी में हम क्या कहते हैं का, डी का मतलब है डिवाइड, एम का मतलब है मल्टीप्लीकेशन, ए का मतलब है ऐड अर्थात जोड़, एस का मतलब सब्सट्रैक्शन अर्थात घटाना। ठीक, तो ये हमारा हो गया फुल फॉर्म। अब कैसे होता है, इसको सॉल्व कैसे करते हैं वो देखिए। जैसे आपके पास कोई भी इक्वेशन दिया हुआ है, जान लीजिए ये इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक, मतलब एक क्वेश्चन दिया हुआ है, तो उस क्वेश्चन में आपको सबसे पहले देखना है कि बार है या नहीं है। अर्थात सबसे पहले सॉल्यूशन सॉल्व क्या होगा, पहले सबसे पहले हमारा होगा बार सॉल्व। यदि उस क्वेश्चन में है तो, यदि नहीं है तो आपको आगे बढ़ जाना है। ठीक, यदि बार है तो पहले बार सॉल्व करना है, उसके बाद ब्रैकेट सॉल्व करना है, ये दूसरे नंबर पे आता है। लेकिन ब्रैकेट हमारे तीन प्रकार के होते हैं। ठीक, पहले ये छोटा ब्रैकेट, फिर मझला ब्रैकेट, फिर बड़ा ब्रैकेट। ठीक, ये तीन प्रकार के ब्रैकेट होते हैं। उसमें भी अब इन ब्रैकेट में भी हमें डिसाइड करना होगा कि हमें सबसे पहले कौन सा ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो पहले हमारा छोटा ब्रैकेट होगा, इसे हम छोटा ब्रैकेट कहेंगे। ये हमारा मझला ब्रैकेट है और ये हमारा बड़ा ब्रैकेट है। तो सबसे पहले छोटा ब्रैकेट सॉल्व होगा, अर्थात ये दूसरे नंबर पे। इसके बाद ये तीसरे नंबर पे हमारा मझला ब्रैकेट होगा, फिर चौथे नंबर पे, ये चौथे नंबर पे हमारा बड़ा ब्रैकेट होगा। अब इनको सॉल्व कर लिए, उसके बाद हमें पांचवें नंबर पे किसको सॉल्व करना है, ऑफ को सॉल्व करना है। यदि उस क्वेश्चन में है तो, तो पांचवें नंबर पे क्या हो गया, ऑफ सॉल्व होगा। छठे नंबर पे डिवाइड, भाग हम छठवें नंबर पे देंगे। फिर सातवें नंबर पे मल्टीप्लाई करेंगे, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। उसके बाद एडिशन करेंगे, उसके बाद हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, अर्थात सबसे लास्ट में हम घटाना करेंगे। आया ध्यान में? ठीक, इस ऑफ का मतलब क्या होता है, ऑफ का मतलब ही होता है गुणा। अब यहां पे भी गुणा, यहां पे भी गुणा, ये दिक्कत होना चाहिए। तो यदि ऑफ लिखा है तो सबसे पहले आप उसे सॉल्व करेंगे, उसके बाद भाग देंगे। लेकिन ऑफ की जगह सिर्फ गुणा लिखा है तो गुणा का मतलब ये गुणा, तो पहले आपको भाग देना पड़ेगा फिर गुणा करना पड़ेगा। आया समझ में?
एक बार और बता देता हूं आपको कि यदि ऑफ लिखा है तो आप भाग देने से पहले ये गुणा करेंगे, और यदि भाग नहीं दिखा है, मतलब ऑफ नहीं लिखा है, डायरेक्ट गुणा लिखा है, तो आपको पहले भाग देना होगा फिर गुणा लिखना होगा। जैसे एक एग्जांपल में लेके बता देता हूं, वो आपको ज्यादा बेटर लगे। मान लीजिए यहां पे लिख दिया two of four divided by two, ये लिख दिया, ठीक। तो यहां पे क्या हो जाएगा टू, अब टू ये ऑफ का मतलब होता है गुणा चार भागे दो, तो यहाँ पे भाग पहले सॉल्व नहीं होगा, पहले ये गुणा होगा, क्योंकि ये गुणा गुणा नहीं है, ये ऑफ है। तो क्या हो जाएगा चार दूनी आठ भागे दो बराबर क्या हो जाएगा आठ भागे दो चार हो जाएगा। ये यदि यहीं पे ऑफ की जगह क्या कर दूं दो गुणे चार भागे दो, यदि मैं ये कर दूं तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, पहले हम भाग सॉल्व करेंगे, तो क्या हो जाएगा दो गुणे चार बटे दो दो हो जाएगा, और दो दूनी चार। तो देखिए यहां पे आंसर चार आया, यहां पे आंसर भी चार आया, लेकिन ये वाई इस क्वेश्चन में ऐसा आ गया, लेकिन हर क्वेश्चन में ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। तो प्रॉपर तरीका क्या है कि सबसे पहले आप बार सॉल्व करेंगे, फिर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट में भी पहले छोटा ब्रैकेट, फिर मझिला ब्रैकेट, फिर बड़ा ब्रैकेट, उसके बाद आपको ऑफ सॉल्व करना है, अर्थात ऑफ वाला गुणा करना है, फिर डिवाइड करना है अर्थात भाग देना है, उसके बाद मल्टीप्लाई अर्थात गुणा करना है, एडिशन मतलब जोड़ना है, सब्ट्रैक्शन मतलब घटाना है। आया समझ में? अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए क्या है क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है, आठ भागे दो ब्रैकेट में है दो प्लस दो, ये है हमारा क्वेश्चन। अब सबसे पहले क्या है, शुरू कर दीजिए। पहले हमें क्या करना है, सॉल्व, बार सॉल्व करना है। तो इसमें बार दिख रहा है, बिल्कुल बार नहीं दिख रहा है। बार क्या होता है वो हम आगे जैसे क्वेश्चन आएगा ना तब हम बताएंगे, ठीक। बार यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, जैसे पांच प्लस तीन लिखा है, तो इसके ऊपर जो लाइन खींचा हुआ है ना, इसी को हम बार कहते हैं। जिसके ऊपर लाइन खींच गया तो पहले उसे सॉल्व करना है, मतलब पांच तीन आठ पहले सॉल्व करना है, बाकी चीजें भूल जाना है। तो यहाँ पे हमारे पास दिख रहा है बार, कहीं पे नहीं दिख रहा है बार, मतलब लाइन खींचा हुआ कहीं पे नहीं दिख रहा है। उसके बाद हमें क्या करना है, ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो ब्रैकेट में भी छोटा ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो यहाँ पे ब्रैकेट है, बिल्कुल वो भी छोटा ब्रैकेट है, तो पहले इसको सॉल्व कर लीजिए। तो क्या हो जाएगा, आठ भागे दो और दो प्लस दो क्या हो जाएगा, ब्रैकेट के अंदर क्या है, प्लस है, तो प्लस हमें डायरेक्ट जोड़ देना है, तो दो प्लस दो चार हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं है तो क्या होता है, ब्रैकेट ओपन करने के लिए हमें क्या करना होगा, गुणा करना होगा। तो क्या हो जाएगा, आठ भागे चार दूनी आठ हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन हो गया। अब आठ बटे आठ क्या हो गया, एक हो जाएगा। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया।
अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेगा वैसे उसका लेवल भी बढ़ता जाएगा क्वेश्चन का, ठीक, वैसे वैसे डिफिकल्ट होता जाएगा। अब देखिए थोड़ा अलग ही क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कह रहा है? अब यहाँ पे पंद्रह माइनस ब्रैकेट, बड़ा ब्रैकेट है, पांच प्लस मझला ब्रैकेट है, चौबीस माइनस छोटा ब्रैकेट, तेरह प्लस आठ, सारे ब्रैकेट बंद। तो सबसे पहले क्या करना है, बार सॉल्व करना है। तो बार है इसमें, बिल्कुल नहीं है। अब जब बार नहीं है तो पहले क्या, उसके बाद क्या करना है, ब्रैकेट सॉल्व करना है। देखिए V B O D M A S, पहले बार सॉल्व करना है तो बार है ही नहीं। अब ब्रैकेट सॉल्व करना है, ब्रैकेट में भी छोटा, मझिला और फिर बड़ा, ठीक। तो पहले छोटा ब्रैकेट, छोटा ब्रैकेट यहाँ पे दिख रहा है, ये दिख रहा है हमारा छोटा ब्रैकेट, तो पहले इसे सॉल्व कर लीजिए। जिसको सॉल्व करेंगे सिर्फ उस पर ही चेंजेस करेंगे, बाकी क्वेश्चन जैसा है वैसे उतर जाएगा नीचे, ठीक। तो क्या हो गया, पंद्रह था, पंद्रह माइनस बड़ा ब्रैकेट पांच प्लस मझिला ब्रैकेट चौबीस माइनस, इन दोनों को सॉल्व करना है तो तेरह हुआ आठ कितना हो जाएगा, इक्कीस, ठीक। तो छोटा ब्रैकेट तो हट गया, बचा क्या, मझला ब्रैकेट। आया समझ में? अब अब देखिए यहां पे क्या बचा, मझला ब्रैकेट, मतलब छोटा ब्रैकेट हमने सॉल्व कर लिया है। अब हमारे पास आएगा मझला ब्रैकेट, तो ये रहा हमारा मझला ब्रैकेट। तो क्या हो जाएगा, सिर्फ हमें यहां सॉल्व करना है। क्या हो जाएगा, पंद्रह माइनस बड़ा ब्रैकेट पांच प्लस चौबीस में इक्कीस जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन बचेगा। अब मझला ब्रैकेट भी गायब हो गया यहाँ पे। अब बचा क्या, बड़ा ब्रैकेट, तो बड़ा ब्रैकेट को सॉल्व करो तो क्या हो जाएगा, पंद्रह माइनस पांच और तीन आठ हो जाएगा। यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट भी खत्म हो गया। अब देखिए पंद्रह में आठ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, सात। ये हमारा क्या हो गया, आंसर। आया समझ में? उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी दिक्कत, कोई भी क्वेश्चन आपके मन में है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, हम आपको आंसर जरूर बताएंगे, ठीक। अब देखिए हमारे पास तीसरा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है हमारे पास, बारह प्लस सात प्लस मझला ब्रैकेट छह प्लस चार माइनस छोटा ब्रैकेट सोलह भागे पांच माइनस तीन ब्रैकेट बंद ब्रैकेट बंद ब्रैकेट। और यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये बार दिख रहा है, पांच और तीन के ऊपर क्या है, बार। तो हमें सबसे क्या करना है, V O B O D M A S, V BODMAS. तो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है, तो मतलब बार सॉल्व करना, सॉरी बार सॉल्व करना है। तो ये हमारे पास बार है, तो हमें कुछ नहीं देखना है, पहले बार देखना है। तो बार में क्या है, पांच माइनस तीन, बार में क्या है, पांच माइनस तीन, तो पांच माइनस तीन क्या होता है, दो होता है। तो पहले हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। आया समझ में? तो क्या लिख देंगे, जिसे सॉल्व नहीं किए हैं उसे जैसा है वैसे लिख देंगे। तो क्या हो जाएगा, बारह प्लस ब्रैकेट में सात प्लस मझला ब्रैकेट छह प्लस चार माइनस क्या हो जाएगा, सोलह भागे पांच में दो तीन जाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो। ये हमारा क्या हो गया, बार सॉल्व हो चुका है। बार सॉल्व करने के बाद हमारे पास ब्रैकेट सॉल्व करना है, तो क्या हो जाएगा, ये छोटा ब्रैकेट, फिर मझला ब्रैकेट, फिर बड़ा ब्रैकेट। तो पहले हमें छोटा ब्रैकेट सॉल्व करना है, तो छोटा ब्रैकेट हमारा ये दिखा, ठीक, तो उसे सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व हो जाएगा, सिर्फ इसे सॉल्व करना है, बाकी जैसे हैं वैसे रहेंगे। क्या हो जाएगा, बारह प्लस ब्रैकेट में हो जाएगा सात प्लस फिर ब्रैकेट में छह प्लस चार माइनस सोलह बाटे दो, अर्थात सोलह बटे दो, तो, तो क्या हो जाएगा, आठ आ जाएगा, आठ दूनी सोलह होता है। तो हमें अब ब्रैकेट हटा के हम क्या लिख देंगे, आठ लिख देंगे। छोटा ब्रैकेट खत्म, आ गया हमारे पास मझला ब्रैकेट। तो ये रहा हमारा मझला ब्रैकेट। तो छोटे ब्रैकेट के बाद ही सॉल्व होता है क्या, मझला ब्रैकेट। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, तो हमें क्या करना है, इससे सॉल्व करना है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास, बारह प्लस सात प्लस ये ब्रैकेट रहेगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या है, प्लस भी है और माइनस भी है। अब हमें यहां पे देखना है, ये प्लस है ये माइनस है। पहले सॉल्व क्या होगा, प्लस सॉल्व होगा। सबसे पहले जब ब्रैकेट के अंदर फिर कई चिन्ह आ जाए तो उसमें आपको आगे देख लेना है कि पहले कौन सा चिन्ह सॉल्व होगा। इनमें कौन कौन से चिन्ह है, प्लस है और माइनस। तो पहले क्या सॉल्व होगा, पहले प्लस सॉल्व होगा। तो छह और चार दस हो जाएगा, माइनस आठ। ठीक, अभी मंझला ब्रैकेट गायब नहीं हुआ है क्योंकि अच्छी तरह से सॉल्व नहीं हुआ है। अब हमारे पास प्लस खत्म हो गया तो सीधे क्या होगा, माइनस। तो अब ये सॉल्व होगा, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, देखिए बारह प्लस सात प्लस दस में आठ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो आएगा, तो ये दो। अब यहां पे चला जाएगा मझला ब्रैकेट खत्म। अब आएगा हमारा बड़ा ब्रैकेट। बड़े ब्रैकेट में ये रहा, तो बड़े ब्रैकेट में सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें बड़ा ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो क्या हो जाएगा, बारह प्लस सात और दो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। आया समझ में? अब सात और नौ दो क्या हो जाएगा, बारह और नौ इक्कीस, तो हमारा इक्कीस आ गया आंसर। आया समझ में कैसे सॉल्व किए? तो वन बाय वन आपको सॉल्व करना है, बट सॉल्व करते समय आपको ध्यान रखना है ये भी BODMAS. यदि उसके अलावा आप सॉल्व करेंगे तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको हर एक क्वेश्चन, हर एक सवाल, बोडमास के रूल, बोडमास का फुल फॉर्म, हर एक चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो प्लीज हाथ जोड़ के आप निवेदन करते हैं कि प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक।
और वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिए। ठीक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।